Welcome to my YouTube channel. Here I will discuss about edit polyline command. यानी कि polyline में कुछ चेंजेस करना है तो उसके लिए इस कमांड का यूज करते हैं। इस कमांड की शॉर्टकट की होती है पी ई, या फिर आप सिंपली मॉडिफाई मेन्यू में जाएंगे तो यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है edit polyline का, यहाँ से आप क्लिक कर सकते हैं। जैसे कि कोई ऑब्जेक्ट है, किसी लाइन को लाइन से बने किसी ऑब्जेक्ट को हमें polyline में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए भी इस कमांड का यूज करते हैं। तो सिंपली मैं क्या करूँगा, कोई लाइन से कोई ऑब्जेक्ट ड्रा करता हूँ। जैसे लाइन में क्लिक किया, इसके बाद सिंपली मैंने एक ट्रायंगल ड्रा कर लिया। तो ये मैंने ट्रायंगल ड्रा किया हूँ, तो अभी आप क्लिक करके देख रहे हैं कि ये सिंपली लाइन में है। अब मुझे इसे polyline में कन्वर्ट करना, तो polyline edit command जो है पी ई लिखकर then enter press कर देंगे। अब ये बोल रहा है सेलेक्ट सेलेक्ट ऑब्जेक्ट। सेलेक्ट के लिए मैं मल्टीपल करूँगा, तो मल्टीपल में ये सारे आप लेफ्ट क्लिक माउस से करके इस तरीके से सेलेक्ट कर लीजिए। फिर इसके बाद हमें एंटर प्रेस करना है। फिर इसके बाद यस यस है तो हमें अगेन एंटर प्रेस करना है। इसके बाद यहाँ पे आया है ज्वाइन वाला ऑप्शन, तो हम यहाँ ज्वाइन में क्लिक कर देंगे, then again enter press कर देंगे, एस्केप की दबा देंगे। तो इस तरीके से हमारे जो लाइन में ट्रायंगल बनाए थे वो polyline में चेंज हो गया है। अब हम नेक्स्ट देखेंगे। अगर सपोज मैं कोई polyline बनाता हूँ यहाँ पर इस तरीके से, ये मैंने कोई polyline रैंडमली ड्रा कर ली है। अब इसमें कुछ चेंजेस करना है तो simply polyline edit command P E then enter. फिर इसके बाद इसे सेलेक्ट कर लेंगे तो हमारे ऑप्शन आ जाएंगे। जैसे आपको polyline के जो दो एंड है, अगर मुझे इन्हें क्लोज करना है सिंपली क्लोज में कर दूंगा तो ये क्लोज हो गया। अगर मैं ओपन करूंगा तो ओपन हो जाएगा। अब जॉइंट वाला ऑप्शन हमने ट्रायंगल में देख चुके हैं। अब इसके बाद विथ, अगर मुझे विथ चेंज करना है polyline की तो मैं विथ जो अपने को डालना है, सपोज एग्जांपल के लिए मैंने सिक्स लिया हूँ, सिक्स लिख कर एंटर प्रेस कर दिया तो मेरी विथ चेंज हो गई। अगर मुझे फिर से चेंज करना है तो मैं फिर चेंज कर लूँगा, टू लिख कर एंटर कर दूँगा। इस तरीके से अगर आपको वर्टेक्स एडिट करना है तो एडिट वर्टेक्स में क्लिक कर देंगे। वर्टेक्स मतलब ये कॉर्नर पॉइंट दिख रहे हैं, इसे करना है। अगर नेक्स्ट अगले कॉर्नर में जाना है, इससे इसमें जाना है तो मैं नेक्स्ट कर दूंगा, और आगे जाना तो नेक्स्ट करते जाऊंगा आपको। इसी तरीके से अगर मुझे प्रीवियस में जाना है, अभी मेरा ये है, अगर मुझे प्रीवियस में जाना है इस पॉइंट से इस पॉइंट में तो प्रीवियस में क्लिक कर दूंगा। अगर ब्रेक करना है, अगर polyline ये एक थी, अब इसे दो भागों में बांटना है तो सिंपली ब्रेक ऑप्शन कर देंगे, then go में चले जाएंगे तो गो कर देंगे, एस्केप की दबाएंगे तो आप देख सकते हैं ये एक polyline थी, ये हमारी दो भागों में बढ़ गई है। अगेन मैं एक कोई polyline बनाता हूँ, और polyline edit command again enter करता हूँ, यहाँ क्लिक करता हूँ तो मेरा जो एडिट वर्टेक्स हमने डिस्कस कर लिया है। अब जो है फिट, अगर मुझे फिट कर, करना है polyline को तो फिट में कर दिया तो कुछ इस तरीके से हमारी polyline ड्रा हो जाएगी। अब जो है इसका नेक्स्ट ऑप्शन के बारे में डिस्कस करते हैं, स्पी लाइन। अगर इसको स्पी लाइन में बनाना है तो सिंपली इस स्पी लाइन में कन्वर्ट कर देंगे तो ये हमारी जो polyline थी स्पी लाइन में कन्वर्ट हो गई। अगर हम इसे अगेन डी कर्व में करना है तो डी कर्व में क्लिक कर देंगे तो इस प्रकार से डी कर्व में कन्वर्ट हो गई। तो ये सिंपल polyline थी edit command. अगर मेरा वीडियो आपने प्रीवियस वाला नहीं देखा है polyline का तो प्लीज़ प्रीवियस वीडियो ज़रूर देखिए, उसके डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ हूँ। Thanks for watching.